असलाम आलेकुम रहमतुल्लाह वरकातु इत्याद दून में आप सब ये का खेर मगदम हैं पूरे मुल्क में जिस तरह से माहूल बनता जा रहा है इस मुल्क की दिशा और दशा ते करना भी ज़रूरी हो किया है क्योंकि जहां एक तरफ हकंड भारत की बात कहीं जा रही है तो दूसरी तरफ कहीं है भारत विवाजन की तरफ तो नहीं जा रहा है आप हर रोज सुब उठते हैं तो देखते हैं कि आजान, जटका, हलाल, तीन तलाग, हिजाब बस इसी के इर्दिगिर्द ये पूरा मुल्क घूमता नजर आ रहा है महंगाई आस्मान चुरिये, बेरोजगारी बढ़रिये, अपनी तारीक की मियार पर रहा है लहाज आमार साथ आज खास मेहमान मुझूद है, महराष्ट की करन, युवा, नौजवान काईद, शुबम शड़के साब सबसे पहले आपका हमारे हम पर इस्तगबाल, खेर मक्दम सर, जिस तरह से यह माहूल देखा जा रहा है अब देश किस दिशा में जा रहा है, क्या वाकई लोग हिंदूराष्ट की चाहते हैं, महगाई चाहते हैं, क्या यह खून खराबा जिस तरह से देखा जा रहा है, कल हुबली में भी फसाद हुआ, देली में भी हुआ सर, यह आखिर यह मुल्क किस दिशा में जा रहा है, आप इसके बारे में क्या कहेंगे सर्व बताएं कि यह जो सब हो रहा है यह सामने चुनाव देखके हो रहा है दूसरा तिसरा इसमें कुछ कारण नहीं है यह एक छोटा बच्चा भी बता सकता है अभी यह जो अपनी हुबली और दिली का बुला यह कल बेलगाम में भी होगा यह जो धर्म की राजनीति नफरत की राजनीति फैला ही जा रही है इससे हमारे देश का भविशक हद्रे में ऐसा मेरे को तो लगता है तो इसको रोखने के लिए हम हमारे तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि यह नफरत की राजनीति जो यह एक पर्टिकुलर पार्टी फ promises कर सकता है अब तो खुले मचों से नर साहर जञाएड को अपल कि वह पील करां कि अब और गलत को गलत कि हमें किसी पार्टी के खिलाफ नहीं है तो ये कहां गलत हो रहा है सर कोई आ क्यों ने रहा सामने लोग धार्मिक होना और धर्मांद होना इन दोनों में का फरक भूल रहे हैं हम जिन च्छत्रपदी शिवाजी महाराज को बगवान मन के उनके दिखाई रस्ते वे पर चल रहे हैं तो च्छत्रपदी शिवाजी महाराज को भी हिंदुवी स्वराज्य संस्ताबब बोल और हिंदू होना या अपने धर्म करव गर्व होना यह कोई बुरी बात नहीं है मैं भी हिंदू हूँ मुझे मेरे धर्म बेग गर्व है और यह जो डेफीनेशन है हिंदुतु की यह डेफीनेशन यह लोग भूल रहे हैं अब एक अपने धर्म के लिए कुछ अच्छा करना और दूसरे धर्म को बुरा कहके मैं हंदू हूं यह बोलना यह दोनों में का जो फरक है यह आज की लोगों को यह समझ लेना चाहिए हल तो यह है कि जो राजग छाटरुबधी शिवाज ने महाराज ने घृष करें दूसरे लोगों को बुरा बोलने से अच्छा अपने माराज के लिए कि लिए Потому अप्रत की राजनीति ये फैला रहें ये बंद नहीं होगी तो इस देश का विवाजन होना तया है और ये पूरे देश के लिए भूत ही हारीकारेख ये जो जहर ये फैला रहें ये तुरंद रोकना चाहिए और इसके लिए पूरी हमारी कोशिश रहें अगर आज ये कहते हैं तो हम पूरे भारतिय ए तो अब कहीं तो भी जो है इसमें जो एक तफर्के की सियासत जैसे आपने भी कहा और अब तो अधालत भी शक्यदारे में है अब पथर को एम और मारता है और कल पथर मारता है और आज उसे मुझरीम करार देकर उस के शिकार हम भी हुए जैसे आपने बोला च्छात्रपदी शिवाजी महाराज की प्रतिमा पे बैंगलोर में कुछ लोगों ने जो इंक काली फेकी थी उसके लिए हमने यहां पर अंदोलन किया हम खाली बोल रहे थी कि जिनों ने वो किया उनको उनको शासन करें तो उसके लि सेखड़ो साल अंग्रेजों का राज था उसके बाद में चैटरपदी शिवाजी महाराज ने जो गुस्कोर थे उनके साथ लड़ाई की तो इतने सेखड़ों साल पर पहले मुगलों का भी तुद्धा तो इनको इतने साल हम जगड के इनके साथ फाइट करके इस एक रवा एक कभी खतम नहीं हो सकता जब तक हमारी पीडियां चलती रहेंगे तब तक यह धर्म चलता रहेगा बस इसका उपव्योक करके यह जो राजनीती यह लोग कर रहे हैं यह समझना अभी वक्त के मुलक खतरनाक मोड पर है है और अभी अगर आंख नहीं खुली इस देश्व मार्द पार्टियां जितनी भी हैं और मैं तो कहता हूं तकरीबन सियासी पार्टियां इसके लिए जिम्मेदार हैं क्योंकि सतर साल बहुत कुछ मौका था कर नहीं पाए लेकिन अब जब उनके हाथ में सताई 2014 के बाद जिस तरह से एक तरह का धुरूवी करन देखा जा रहे कई मौके होने के बावजूद भी हमने गवाएं हैं लेकिन जो नौजवान पीड़ी है उनको हम समझा सकते हैं तो किस कदर हम आप देश को बचा सकते हैं एक आखरी आप अपने बाद देखिए 2014 में जब यह सब एक परिवरतन की जो आंधी आई थी उसमें हम भी शामिल थ कि लिए हमने हम भी सपना देख रहे थी कि एक आदमी है जो इस देश का कुछ भला करेगा या इस देश को कुछ बदलेगा इस देश को तरकी की रह पर लाएगा उस नेगा से हम मतलब हमारे जो आपी मोधी जे उनको देख रहे थे उसके बाद में जो भी चालु हुआ है यह जब हमको समझ में आया तब हमने अपने हिसाब से कम चालू किया है यह देश के लिए नहीं है छोटे-छोटे मतलब अभी पहले कैसा था एक आदमी अभी विधान सभा का एक मेले चुन के आया तो जब तक वो चुनाओ लड़ता था तब तक वो पर्टी का था जब वो च मतलब अगर आप बीजेपी में आओ गया आप पर्टी में काम करोगी तो ही आपका काम होगा तो ही आपको इंसानित के नाते देखा जाएगा ने तो आप इंसान भी नहीं हो ऐसा हमको लग रहा है तो यह रुखना चाहिए महाराष्ट में देखा है कि शिवसेना भाजपा के विरोध में है तो शिवसेना के उपर इडि इस तरह से जो लगाई जाते हैं सरकारी अंतरान जितनी भी है पूरी अपने कब्जे में लेकर इस तरह से काम किया जैसा आपने कहा कि अगर आप हमारे साथ नहीं है तो आप देश विरोधी है आप राष्ट्रवाद की जपा का उरूज है फिर हिंदुत्वधी तंजी में जो आई है तो तब से यहां पर भी कुछ और आये दिन प्रमोद मुतालिक कुछ न कुछ स्टेट्मेंट देखे चला जाता है कारवाई नहीं होती सर तो नौजवानों को आप क्या मेसेज देना चाहिए नौजवानों क तो यह नफ्रक्त की राजनीती समझ में आने चाहिए हमारा तो एक लक्ष है कि इस सब से उनको बाहर निकल के देखिए हिंदुत्व की व्यक्या मैं आपको एक दो मिनिट में बोलता हूं अगर यह जो काश्मीर फाइल जो इन्होंने एक पिक्चर रिलीज हुआ था उसका प्रमोशन पीम ने तक किया अगर उनके साथ अन्य हुआ वह दिखाना चाहिए ठीक है जब वह काश्मेरी पंडितों के साथ जो हुआ तब वहां पे भाज़ापी अलाइंस में रूलिंग में थी तब उन्होंने कुछ नहीं किया जब उनको वह पंडितों को सहारे की जुर प्रमाने राज़्ण लाजनिती और इनके मर्केटिंग का उनकी ब प्रॉबगों के समझ में पहना चाहिए अभी हम महाराष्ट एकी करन समीति के माध्यम से काम करते हुए अपनी अपनी संस्कुर्दी और अपने जो हमारा ये जो सिमा लड़ा है इसके लिए काम कर रहे हैं मगर हमने कभी भी नफरत की राजनेती नहीं की है तो मेरी उनसे एक बिंती है आप खुली समीति नौजवान काईद के तोर पर इने देखा जाता है उन्होंने जो कहा है हिंदुत्वा की जो परिभाशा इसके डेफिनेशन को जिस तरह से एक अलग तरीके से पेश करके क्योंकि धर्मांद जो तरीका है इसो डिफाइन करने में कहीं तो भी गलतिया हो रहे है और न लहाजा उमीद करते हैं कि नौजवान इनके इस पैगाम को जहनशीन कर लेंगे अपने जहनों में पैवस्त कर लेंगे और उस पर आमल करने की कोशिश करेंगे इत्यादनी देखने के लिए शुक्रिया अल्दापीस